हेलो फ्रेंड्स धर्मी एंड सेट फिटनेस एंड व्लोग में आपका स्वागत है आज का व्लोग स्पेशल है क्योंकि बहुत सारे फ्रेंड्स ने रिक्वेस्ट की थी कि आप शुटिंग के लिए प्रिप्रेशन केसे करते हो और किस तरह से शुटिंग करते हो वह हमें डीटेल में बताइए तो जो फ्रेंड्स अपनी यूट्यूब चैनल स्टार्ट करना चाहते हैं उनके लिए भी आसन रहेगा तो आज मैं धर्मिस किचन के लिए चिली पनीर का शुटिंग करने जा रही हूं और इसके लिए सबसे पहले मुझे प्रिप्रेशन करना पड आपको लगता होगा कि शुटिंग करना बहुत ही आसन है लेकिन इतना आसन नहीं है अगर आपके पास शुटिंग के लिए टीम हो तो आसन रहेगा लेकिन अकेले शुटिंग करना हो तो थोड़ा मुश्किल भी रहता है तो पनीर चिली बनाने के लिए मैंने सब सबजिया ली है उसे पहले मैं कट कर लूँगी यहां आपको सब वो देखने को मिलेगा जो आप रेसिपी में नहीं देख पाते हैं क्योंकि शुटिंग में यह सब मैं नहीं दिखा थी क्योंकि इसमें टाइंग बहुत जाता है और वीडियो भी बेवज़े लंबा हो जाता है तो मेरे पास ना शुटिंग करने वाली टीम है और ना एडिटिंग करने वाली टीम है तो मैं शुटिंग मैं बेबी कॉन को बोईल कर लूँगी और रेसीपी में मैं डाइरेक्ट वही दिखाऊंगी कि यह मैंने बोईल करके लिया है और साथ ही साथ हमें सब क्लीन भी करना पड़ता है क्योंकि वीडियो में अगर थुड़ा सा भी गंदा दिखे तो वह अच्छा नहीं लगता और जो सब इंग्रीडियन्ट है उसे भी हमें अलग-अलग बाउल में निकालना पड़ता है ताकि वीडियो में अच्छा दिखे और हमारा काम भी फटा-फट हो जाएगा और साथ ही साथ मैंने यहाँ पर बेल पेपर लिये है वो भी कट कर लूँगी बीना सीजन के जब हम बेल पेपर लेने जाते हैं तो थोड़े से महेंगे भी पड़ते हैं तो जब भी मैं यलो और रेड बेल पेपर लाती हूँ मार्केट से तो दो तिन रेसिपी उसी में से ही शूट कर लेती हूँ बहुत सारे फ्रेंड्स कमेंट्स में पुछते भी है कि में आप यूट्यूब से कितना कमाते हो तो वो भी मैं कभी आपके साथ जरूर शेयर करूंगी अच्छा खासा कमाती हूँ लेकिन इसके लिए मैनत भी बहुत ही करती हूँ आपको वो सब रेसिपी में नहीं दिखता कि हम कितनी ही मैनत करते हैं लेकिन इसके लिए बहुत मैनत करनी पड़ती है आपको पता नहीं होगा लेकिन मैं साड़े तीन बज़े उठ जाती हूँ और साड़े तीन बज़े उठकर मैं एडिटिंग करती हूँ साड़े तीन से छे बज़े तक मेरा एडिटिंग चलता है और उसके बाद रूटीन काम होता है बारा बज़े तक मेरा शुटिंग चलता है सुबह में उसके बाद लंच बनाना और घर का काम बीच बीच में रहता है वो सब है और फिर पूरा दिन एडिटिंग में चला जाता है तब जाके एक रेसिपी रेडी होती है तो आपको लगता होगा कि ये बहुत ही आसान है रेसिपी बनाना शूट करना और अपलोड करना तो इतना आसान नहीं है और पहले तो मैं शूटिंग करके फिर वोईज रेकोर्ड करती थी और फिर वोईज रेकोर्ड को भी मैं एडिट करती थी तो उसमें मेरा डबल टाइम जाता था और अभी मैंने इस तरह का एक recorder ले लिया है तो मैं shooting करते वक्त ही recipe बोल देती हूँ तो मेरा editing का time काफी बच जाता है और जो भी ingredient लेती हूँ वो सब measurement करके ही लेती हूँ ताकि जो friends बनाते हैं उनके लिए भी recipe बनाना आसान रहता है और इसलिए तो बहुत सारे friends comments में कहते हैं कि आपकी recipe perfect बनती है आप जीस तरह से हमें measurement बताते हो हम उसी तरह से बनाते हैं तो हमारी recipe perfect बनती है आप देख सकते हो कि तयारी में भी कितना time जा रहा है और बहुत सारी चीजे बच जाती है आदा शिमला मिर्श बच जाता है तो इसे मुझे संभाल के रखना पड़ता है और next recipe में इसका use भी करना होता है ताकि ये waste रहा जाए तो मेरी सब preparation आदे घंटे में हो गई है अब मुझे recorder थोड़ा सा चार्ज करना पड़ेगा और उसके बाद मैं recipe शूट करना स्टार्ट करूंगी अब मेरे पास दो mobile है उसी से मैं शूट कर रहे हूँ एक जो आपको दिख रहा है वो सामने में रखा है और एक shooting के लिए मैंने यहाँ पर set किया है और मेरे सब ingredient भी ready है तो मुझे अब shooting करने में आसानी रहेगी अब जो यह वाला recorder मैंने यह mobile में लगाया था वो मैं अब shooting वाले mobile में लगा दो अब मेरे शुटिंग स्टार्ट हो रहा है पनीर चिली पनीर चिली बनाने के लिए मैंने यहाँ माद 200 ग्राम पनीर लिया है और इसे इस तरह से लगा कट कर दिया है अब इसमें एक पीस कुन लागने शौडर एक रहें के लिए अब इसमें एक यह आके रहे तब यह एसे ही शूट करते एंड काफी टफ है लाइट कंपर सेटिंग करने गा कैमेरा भी बराबर शुटिंग करने का प्लेशाथ में रिस्पी बना दे जाने करने का एंड लास्ट में एडिटिंग भी करने का तुछ काफी टफ है वेट फिया बहुत इसली मैनेज करते है एंड कौन से कैमेरा स्टैन एंड लाइट यूस करते है वह हम कमिंग वीडियो आपके सथ ज़रूर शेर करेंगे एंड वीडियो कैसा बनता है कैसे लुक पुटाता है अब दर में किचन चया कर रेसिपी देख सकते हो है के बचाइब ज़रूर बताएगा जोस्तों आज की रेसिपी आपको कैसे लगी कमेंट्स करके जरूर बताएगा में दोने फिर्मिनों में ऐसी नी आसांसी रेसिपी के साथ प्रेंड्स तो इसी तरह से होता है मेरा शुटिंग शुटिंग करना इतना मुश्किल नहीं है लेकिन एक दू घंटा जो हम मैनत करते है क्योंकि गेस चालू रहता है तो हम पंखा भी चालू नहीं कर सकते है और उपर से ये 40V का बल तो गर्मी भी बहुत ही लगती है जब रेसिपी लंबी होती है तो अब तो लगता है कि चक्कर ही आ जाएगा उपर से मुझे विंडो भी बंद रखना पड़ता है क्योंकि नहीं तो बाहर की आवाज आती है तो रेकोडिंग में भी डिस्टरबंस होता है तो इतनी सारी गर्मी में शूट करना बहुत ही मुश्किल है लेकिन सब इतनी अच्छी अच्छी कमेंट्स करते हैं तो रेसिपी शूट करने में बहुत ही मज़ा आता है और मुझे इंस्पिरेशन मिलती है कुछ नया करने की और अच्छी अच्छी रेसिपी शूट करने की तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा वो कमेंट्स करके ज़रूर बताईएगा अगर आप यूट्यूब चैनल स्टार्ट करना चाहते हो तो और कौन-कौन से वीडियो आप देखना चाहोगे वो भी हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताईएगा तो हम ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ फीर मिलेंगे तब तक के लिए बाई-बाई